Hello friends, welcome to H T M L tutorial series. Guys, आज के इस लेक्चर के इनसाइट हम H T M L में get and post method के बीच में डिफरेंसेस को समझने वाले हैं। इसके लिए हम एक लॉगिन फॉर्म बनाएंगे, उसके inside get and post method का यूज करके आपको बताएंगे। गाइस, इसके लिए एक रियल एग्जांपल बनाकर हम आपको समझाएंगे। तो गाइस प्लीज इस लेक्चर को आप लास्ट मोमेंट तक वॉच करें, क्योंकि ये लेक्चर आपके लिए बहुत ज्यादा यूजफुल होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो गाइस सबसे पहले हम यहाँ पर एक लॉगिन फॉर्म बना लेते हैं, उसके बाद हम यहाँ पर get and post method का यूज़ करके देखेंगे। अगर आप यहाँ पर लॉगिन फॉर्म बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले आप यहाँ पर फॉर्म टैग यूज़ करें। इसके बाद लेआउट के लिए मैं यहाँ पर टेबल लेआउट यूज़ कर रहा हूँ। इसके इनसाइड में एक रो बना रहा हूँ, इस रो के इनसाइड में दो कॉलम बना रहा हूँ। जो पहला वाला कॉलम है उसके इनसाइड में लिख रहा हूँ ईमेल, और जो दूसरा वाला कॉलम है उसके इनसाइड में एक ईमेल फील्ड बनाना चाहता हूँ। इसके लिए मैं यहाँ पर इनपुट टैग यूज़ करूँगा और टाइप में मैं लिख दूँगा ईमेल। नेम आपको देना ज़रूरी है जब आप फॉर्म का यूज़ करते हैं, तो क्यों ज़रूरी है इन सभी बातों के ऊपर अभी थोड़ी देर बाद हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर मैं ईमेल लिख देता हूँ। इसके बाद इस रो को मैं कॉपी कर रहा हूँ ताकि मुझे ज़्यादा कोड लिखना ना पड़े। मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ईमेल को हटाकर मैं यहाँ पर पासवर्ड लिख देता हूँ और यहाँ पर इनपुट टाइप में लिख देता हूँ पासवर्ड, ताकि पासवर्ड फील्ड बनेगी। इसके बाद यहाँ नेम में मैं लिख दूँगा पासवर्ड। अब जब हम फॉर्म की बात करते हैं तो फॉर्म के इनसाइड टू टाइप के बटन होते हैं, तो मैं दोनों तरह के बटन यहाँ पर बना देता हूँ। जो पहला बटन होता है वो होता है रीसेट बटन। उसके लिए हम यहाँ पर इनपुट टैग यूज़ करते हैं। टाइप में हम लिखते हैं रीसेट और नेम इसका दे देते हैं आर, और यहाँ पर वैल्यू में जो आप लिखेंगे वो दिखेगा, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो दूसरा बटन होता है वो होता है सबमिट बटन। नेम में हम लिख देते हैं एस, कोई भी नेम लिख सकते हैं, और वैल्यू में हम लिख देंगे यहाँ पर लॉगिन। चलिए पहले इसे रन करके चेक करते हैं कि क्या हमारा फॉर्म बना या नहीं। जब वो बन जाएगा तो हम बारी बारी से इसके जितने भी फीचर्स होते हैं उनको समझेंगे और ख़ास करके get and post method को समझेंगे। तो चलिए राइट क्लिक करते हैं और ओपन इन ब्राउज़र वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। आप यहाँ ब्राउज़र पर देख सकते हैं हमारा लॉगिन फॉर्म बन चुका है। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर ये जो रीसेट बटन है जिसका नेम हमने क्लियर दिया है, इसका मीनिंग समझा देता हूँ कि क्यों यूज़ किया है। मान लीजिए कि यहाँ पर आपने कोई ईमेल डाला, जैसे कि ये ईमेल डाला और यहाँ पर हमने कोई पासवर्ड डाला, ठीक है। अब आप इन्हें रीसेट करना चाहते हैं तो जब इस बटन के ऊपर मैं क्लिक करूँगा तो देखिए ये रीसेट हो गया। समझ में आया आपको? चलिए, तो रीसेट बटन का कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं।
और यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं। हम फॉर्म का यूज़ करते क्यों हैं? हम फॉर्म का यूज़ करते हैं कि यूज़र जो रिक्वेस्ट डालता है वो रिक्वेस्ट एक पेज से दूसरे पेज पे पहुंच सके। तो यूज़र रिक्वेस्ट कहाँ डालेगा? वो फॉर्म के इनसाइड डालेगा। जैसे कि मैं आपको समझाऊँ, यहाँ पर ये जैसे ईमेल फील्ड है तो वो रिक्वेस्ट के फॉर्म में यहाँ पर क्या डाल रहा है? ईमेल डाल रहा है, ठीक है ना। फिर यहाँ पासवर्ड डाल रहा है। तो जब हम सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो वो एक दूसरे पेज पे जाएगा। अब ये दूसरा पेज कौन सा होगा? अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जब हमने फॉर्म यूज़ किया तो यहाँ पर तो हमने किसी पेज का यू आर एल दिया नहीं और कोई मेथड यूज़ किया नहीं, तो क्या होगा? तो बाय डिफ़ॉल्ट ये सेल्फ यू आर एल लेगा, यानी कि इसी पेज पे आएगा और मेथड ये गेट यूज़ करेगा। ये बात आपको ध्यान रखना है। क्या कहा मैंने कि अगर आप यहाँ पर कोई यू आर एल नहीं देते हैं, अब ये यू आर एल आप कहाँ देते हैं पहले मैं आपको समझा देता हूँ। यू आर एल देने के लिए हम इस फॉर्म के इनसाइट एक्शन नेम का Attribute यूज़ करते हैं। यहाँ पर हम एक दूसरे पेज का यू आर एल देते हैं, ठीक है ना। और मेथड बनाने के लिए हम यहाँ पर मेथड नेम के Attribute का यूज़ करते हैं और इसके इनसाइट हम मेथड देते हैं। तो टू टाइप की मेथड होती है, एक होती है गेट और एक होती है पोस्ट। दोनों में से आप कोई भी मेथड चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। ये बात आपको ध्यान रखना है। तो अभी हमने कुछ नहीं दिया यहाँ पर, अभी हमने Attribute यूज़ भी किया पर दिया नहीं। अगर आप Attribute भी यूज़ ना करें तब भी ये सेल्फ यू आर एल ही लेगा और मेथड गेट लेगा। और अगर आप Attribute यूज़ कर रहे हैं और इसके इनसाइड कुछ नहीं लिख रहे हैं तब भी ये सेल्फ यू आर एल लेगा और मेथड गेट लेगा। ये बात आपको अपने दिमाग में बिठा लेना है। थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पर हमें ये जो नेम नेम का Attribute है जो इनपुट फील्ड के इनसाइड, इसका यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसका यूज़ नहीं करेंगे तो जो यूज़र रिक्वेस्ट डालेगा वो कहाँ पर आएगी? जो यूज़र रिक्वेस्ट डालेगा, जैसे कि मैं आपको समझाऊँ, यहाँ पर ये जो ईमेल फील्ड है, ये जो पासवर्ड फील्ड है, यहाँ पर जो ईमेल यूज़र डालता है, ठीक है ना, जैसे कि यहाँ पर ये ईमेल लिखा, ये ईमेल डाली, ठीक है ना, यहाँ पर कोई पासवर्ड लिखा, तो ये कहाँ जाएगा? तो वो जाता है इस नेम नेम के Attribute के इनसाइट जो वैल्यू आप डालते हैं उसके इनसाइट। तो ये जो वैल्यू होती है ये वेरिएबल का काम करती है, इस वेरिएबल के इनसाइट वो वैल्यू आती है। तो ईमेल फील्ड के इनसाइट कुछ भी डाला जाएगा तो वो ईमेल के इनसाइट आएगा और पासवर्ड फील्ड के इनसाइट कुछ भी डाला जाएगा तो वो पासवर्ड के इनसाइट आएगा। और जब आप रीसेट बटन या सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये वैल्यू होगी और वो इन वेरिएबल्स में जाएगी। ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए, इतना क्लियर हो चुका है तो आगे बढ़ते हैं। और अभी अभी मैंने कहा कि बाय डिफ़ॉल्ट get method लेता है, तो कैसे पता चलेगा? चलिए अभी मैं सबमिट बटन के ऊपर क्लिक करके आपको बताता हूँ कि ये वापस इसी यू आर एल पे आ जाएगा। यहाँ पर ईमेल डाल दिया है, थोड़ा सही ईमेल डाल देते हैं ताकि आपको अच्छा लगे। मैं यहाँ पर y at the rate Gmail dot com, ये ईमेल डाल देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर कोई पासवर्ड डाल देता हूँ जो आपको अभी दिखाई नहीं दे रहा है। जब आप get method का यूज़ करते हैं तो ये जो यू आर एल होता है ना, इस यू आर एल के इनसाइट आपको ये ईमेल, पासवर्ड और यहाँ तक कि बटन का जो वैल्यू है वो भी दिखेगा। मैं इस सबमिट बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ अभी, जिसका नेम लॉगिन है, आप देख सकते हैं। अभी इसे don't save करते हैं और यहाँ पर आप देखिए ईमेल ये डाला है और पासवर्ड ये डाला है और इस सबमिट बटन के ऊपर क्लिक किया जिसका नेम हमने क्या रखा है, लॉगिन। ये वैल्यू के अंदर है और ये वेरिएबल है। यहाँ पर ये पासवर्ड वेरिएबल का काम कर रहा है, इसके इनसाइड ये पासवर्ड है। तो ये सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो पहली बात तो आपको समझ में आ गई कि अगर आप यूज़ नहीं करते हैं तो बाय डिफ़ॉल्ट सेल्फ यूआरएल लेता है और मेथड कौन सी यूज़ करता है, गेट। और get method अगर आप यूज़ कर रहे हैं तो जो डेटा होता है वो यू आर एल से अटैच होके आता है। ठीक है, ये बात नोट कर लिया आपने। अब मैं यहाँ पर मेथड यूज़ कर लेता हूँ, जैसे मैंने यहाँ पर यूज़ कर ली, get method यूज़ कर ली। अब बाय डिफ़ॉल्ट तो गेट है, लेकिन आप यूज़ करना ही चाहते हैं कि नहीं हम तो यहाँ यूज़ करेंगे, तो आप लिख दें मेथड नेम के Attribute का यूज़ करके गेट, और एक्शन के इनसाइट आप चाहे तो हैश लगा दें इस तरीके से। हैश से भी क्या होता है कि जो यू आर एल होगा वो इसी पेज पे आएगा। चलिए मैं वापस आता हूँ यहाँ पर और इसे रीलोड करता हूँ। सबसे पहले तो बैक करते हैं, एक बार और बैक करते हैं और रीलोड करते हैं। अभी यहाँ पर यही यू आर एल है और यहाँ पर एक बार और मैं कोई अदर ईमेल डालता हूँ इस तरीके से, और इसके बाद यहाँ पर कोई अदर पासवर्ड डाल देता हूँ मैं और इस बटन के ऊपर क्लिक करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये वापस से इसी पेज पे रीलोड हुआ है। यहाँ पर ईमेल दिख रहा है, यहाँ पर पासवर्ड दिख रहा है, यहाँ पर जो सबमिट बटन है उसका नेम भी दिख रहा है। चलिए वापस इधर आते हैं और कुछ और बात करते हैं get method के बारे में। अगर आप get method का यूज़ करते हैं तो अभी भी आपने देखा कि डेटा जो है वो यू आर एल से अटैच होकर आता है, तो इसका मतलब ये है कि get method जो है वो सिक्योर नहीं है, ठीक है ना। तो जहाँ पर सिक्योरिटी रीज़न होता है वहाँ पर हम get method का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करते, ये बात आपको ध्यान रखना है। Get method में लिमिटेड डेटा ही आप भेज सकते हैं, ज़्यादा बड़ा डेटा आप भेज नहीं सकते, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। तो फिर get method का यूज़ कम होता है कि ज़्यादा होता है, ये भी एक इंटरव्यू का क्वेश्चन है। तो मैं आपको बता दूं कि get method का यूज़ सबसे ज़्यादा होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जितने भी छोटे छोटे काम होते हैं ना वो सारे get method के थ्रू होते हैं, और इसका सबसे बड़ा रीज़न ये होता है कि गेट जो होता है ना वो फास्ट होता है, पोस्ट स्लो होता है, गेट फास्ट होता है। इस वजह से get method का यूज़ सबसे ज़्यादा किया जाता है। जहाँ पर सिक्योरिटी रीज़न ना हो या बड़ा डेटा आपको नहीं ले जाना हो तो सारे काम आप get method के थ्रू कर सकते हो, इसीलिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर ये get method ही लेता है।
लेकिन सिक्योरिटी रीज़न हो, जैसे कि आप लॉगिन फॉर्म बना रहे हैं या फिर साइन अप फॉर्म बना रहे हैं या कोई इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट एक पेज से दूसरे पेज पे भेज रहे हैं, वहाँ पर आपको पोस्ट ही यूज़ करना है। अगर आप पोस्ट का यूज़ करते हैं तो डेटा जो होता है ना वो सिक्योर तरीके से जाता है। जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ पोस्ट, तो अब डेटा हिडन हो जाएगा, वो बॉडी पार्ट से अटैच होके जाएगा। मैं अभी आपको रीलोड करके बताता हूँ। वापस यहाँ आते हैं, मैंने रीलोड कर दिया है। मैं एक बार बैक कर लेता हूँ ताकि ये यहाँ उसी पेज पे आ जाए। मैंने यहाँ रीलोड किया। अब मैं यहाँ पर कोई पासवर्ड डाल देता हूँ और मैं यहाँ भी सबमिट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। देखिए मैं सबमिट बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। अभी आप देखेंगे कि यहाँ पर यू आर एल के साथ कुछ भी नहीं दिख रहा है आपको, जैसे पहले दिख रहा था। तो पोस्ट जो होता है वो सिक्योर होता है और बड़ा डेटा ले जा सकता है। तो जब भी डेटा बड़ा ले जाना हो तो आप पोस्ट का यूज़ करेंगे, या फिर सिक्योरिटी रीज़न हो तो आप पोस्ट का यूज़ करेंगे। बाकी सारे काम आप किससे करेंगे, गेट से करेंगे। चलिए एक और इम्पोर्टेंट बात कि एक्शन के इनसाइट जो यू आर एल आप डालना चाहते हैं तो किस तरीके से डालते हैं। तो यहाँ पर आप किसी अदर यू आर एल को दे सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर view dot H T M L यानी कि व्यू नेम से पेज बनाया जिसका extension dot H T M L है। ये अलग से पेज बना रखा है जिसके इनसाइड मैंने लिख दिया है welcome user, ताकि जब हम इस पेज पे जाएं तो हमें समझ में आए कि हम इस पेज पे आ चुके हैं, ठीक है ना। तो व्यू नेम के पेज का मुझे यू आर एल यहाँ देना है, तो बहुत आसान है, ये इसी के पैरेलल में है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा व्यू और साथ में अभी यहाँ इसका एक्सटेंशन लिख दूंगा dot H T M L. चलिए सेव करते हैं इसे और रीलोड करके चेक करते हैं कि क्या एक पेज से दूसरे पेज पे जाता है या नहीं। वापस आते हैं यहाँ पर और मैं बैक कर लेता हूँ, रीलोड कर देता हूँ इसे यहाँ पर। और अब यहाँ पर अभी पोस्ट मेथड यूज़ किया हुआ है तो एक पेज से दूसरे पेज पे तो चला जाएगा, डेटा भी जाएगा, लेकिन आपको दिखेगा नहीं। डेटा तो आ चुका है लेकिन वो दिख नहीं रहा है। वहीं अगर हम get method का यूज़ करेंगे तो डेटा यहाँ यू आर एल के साथ दिखेगा। तो यहाँ पर मैं पोस्ट की जगह वापस क्या कर देता हूँ, get method का यूज़ कर लेता हूँ। चलिए ठीक है, सेव करते हैं, वापस आते हैं यहाँ पर और यहाँ रीलोड करते हैं और यहाँ पर मैं कोई पासवर्ड डाल देता हूँ और फिर इस सबमिट बटन के ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हम दूसरे पेज पे आए हैं और साथ में यहाँ यू आर एल के साथ डेटा भी आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो गाइज़ आज के इस लेक्चर के इनसाइट हमने एक लॉगिन फॉर्म बनाया, साथ ही साथ हमने फॉर्म के कॉन्सेप्ट को समझा और get and post method के बीच में जो डिफरेंसेस होते हैं उनको भी समझा। अब आप बेटर तरीके से गेट एंड पोस्ट का यूज़ कर सकते हैं। तो गाइस इस लेक्चर को आपने लास्ट मोमेंट तक देखा, I hope कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।